नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION News और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। अरवल जिले के मेहंदिया थाना क्षेत्र अंतर्गत बेलसार लॉक के पास एक युवती के शव मिलने से इलाके में सनसनी मच गई। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं शव की पहचान शिव कुमार पाठक की बेटी पूजा कुमारी के रूप में हुई है, जो कि ग्राम टेरी की रहने वाली थी। बताया जा रहा है कि मृत युवती मानसिक रूप से ठीक नहीं थी और वो चार दिन से अपने घर से लापता भी थी। पूर्वी चंपारण जिले की एक घटना ने न सिर्फ इंसानियत पर सवाल खड़े किए हैं, बल्कि पुलिस प्रशासन को भी कटघरे में खड़ा कर दिया है। दरअसल यहां एक नाबालिग बच्ची के साथ गैंगरेप कर उसकी निर्मम हत्या कर दी गई। हत्या के बाद मृत बच्ची के परिजनों को मारपीट कर नेपाल भगा दिया गया। हालांकि परिजनों ने हिम्मत दिखाकर डीएसपी के पास लिखित शिकायत दी, तब जाकर यह मामला सामने आया। हद तो तब हो गई जब इस मामले में एक ऑडियो वायरल हुआ। उस ऑडियो में स्थानीय थाना प्रभारी और आरोपियों के बीच मामले को रफा दफा करने को लेकर बातचीत हो रही है। आपको बता दें कि नेपाल का रहने वाला पीड़ित परिवार कई महीनों से जिले के चैनपुर में किराए के मकान में रहता था। घटना के दिन बच्ची की मां नेपाल गई थी और पिता चौकीदार की नाइट ड्यूटी करने गए थे। इसी दौरान बच्ची को घर में अकेले पाकर मकान मालिक ने कुछ लोगों के साथ मिलकर इस घटना को अंजाम दिया। इसके बाद जबरन मृत बच्ची का अंतिम संस्कार भी करा दिया गया। बहरहाल एसपी ने त्वरित कार्रवाई करते हुए थाना प्रभारी को निलंबित कर दिया है और आरोपियों को पकड़ने के निर्देश दिए हैं।
वो ऑडियो क्लिप मुझे भी कल रात्रि में प्राप्त हुआ है और उसके आ, उसके आधार पे उनको तत्काल प्रभाव से निलंबित किया गया है थानाध्यक्ष को। और आगे जांच कराई जाएगी उसकी एसडीपीओ से उस मामले की पूरी।
बुलेटिन में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, बने रहिए NATION News के साथ। धन्यवाद।